Chapter 10 example number second, जो एग्जाम की दृष्टि से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। Two tangents T P and T Q are drawn to a circle with centre O from an external point T. Prove that angle P T Q equal to two angle O P Q. हमें प्रूव क्या करना है, ये जो एंगल है इस एंगल से डबल होगा। तो गिवन कहाँ से कहाँ तक लिखेंगे, two tangents T P and T Q are drawn to a circle with centre O from an external point T. यहाँ तक हम गिवन लिखेंगे। प्रूव क्या करना है अपने को, ये प्रूव करना है। तो angle P T Q equal किसके होगा, two angle O P Q के। ये हमें प्रूव करना है। प्रूफ में क्या करेंगे, टी पी और टी क्यू क्या चीज़ है, ये टेंजेंट, और टेंजेंट क्या होते हैं, इक्वल होते हैं फ्रॉम एन एक्सटर्नल पॉइंट। तो T P equal to T Q, ये टेंजेंट्स हैं, टेंजेंट्स। अब क्या करेंगे, ट्रायंगल लेंगे हम T P Q. In triangle T P Q, अब इसमें टी पी इक्वल किसके है, टी क्यू के है। तो T P equal to T Q ये प्रूव कर लिया हमने। देयरफॉर अब इनके अपोजिट एंगल इक्वल होंगे। टी पी का अपोजिट एंगल कौन सा है, ये, और टी क्यू का अपोजिट एंगल है ये। अब ये दोनों आपस में इक्वल होंगे, तो हम इसको एंगल वन ले लेते हैं और इसको एंगल टू ले लेते हैं। तो एंगल वन और टू आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो angle one equal to angle two. Opposite angles of equal sides, opposite angles of equal sides. अब ट्रायंगल अपने पास है टी पी क्यू, ये एंगल वन, ये टू, इसको हम थ्री ले लेते हैं। अब इन तीनों का सम कितना होगा, वन एटी होगा। तो angle one plus angle two plus angle three equal to one eighty degree. Sum of all angles of a triangle is one eighty degree. अब हमें एंगल वन नहीं चाहिए, तो वन के स्थान पर हम क्या लिखेंगे, टू ले लेते हैं, क्यों दोनों आपस में इक्वल हैं। तो एंगल टू प्लस ये angle two plus angle three equal to one eighty degree.
अब इन दोनों को जोड़ेंगे तो two angle two plus angle three equal to क्या आया, 180 डिग्री। इसको इक्वेशन फर्स्ट लिख देते हैं। अब क्या करेंगे, एंगल ये टू और इसको हम फोर ले लेते हैं। अब एंगल टू प्लस फोर ये 90 डिग्री होंगे। क्यों होंगे? Angle between radius and tangent, radius और टेंजेंट के बीच में जो एंगल बनता है वो 90 डिग्री का होता है। तो हम क्या लिखेंगे अब, angle two plus four, angle two plus angle four equal to 90 degree, angle between radius and tangent. अब एंगल टू की वैल्यू निकाल लेते हैं यहाँ। एंगल टू किसके इक्वल आएगा, 90 डिग्री माइनस ये एंगल फोर इस साइड में आएगा, माइनस का हो गया। अब एंगल टू की वैल्यू अपने पास 90 डिग्री माइनस एंगल फोर आया। अब एंगल टू की जो वैल्यू है ये इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर देंगे, तो ये टू ब्रैकेट एंगल टू की वैल्यू कितनी है अपने पास, 90 degree minus angle four plus angle three equal to 180 degree. अब क्या करेंगे, इसका ब्रैकेट सोल्व करेंगे हम। अब ब्रैकेट खोल लेंगे तो अंदर वाली संख्याओं को दो से मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये 180 degree minus two angle four plus angle three equal to 180 degree. अब क्या करेंगे, एंगल थ्री को राइट लेफ्ट साइड में लिखेंगे और इन दोनों को राइट साइड में भेज देंगे। तो एंगल थ्री किसके इक्वल आ जाएगा, 180 डिग्री। अब ये माइनस का हो जाएगा और ये प्लस का हो जाएगा, तो minus one eighty degree plus two angle four. अब 180 डिग्री से 180 डिग्री कट जाएगा, क्यों, एक प्लस का है एक माइनस का है। तो अपने पास क्या आएगा, अब एंगल थ्री इक्वल किसके आएगा, टू एंगल फोर के। अब एंगल थ्री क्या था अपने पास, एंगल थ्री ये है, तो ये पी टी क्यू लिखा जाएगा, और एंगल फोर ये है, इसको क्या लिखा जाएगा, ओ पी क्यू लिखा जाएगा। तो एंगल थ्री के स्थान पर हम क्या लिखेंगे, angle P T Q equal to two. अब एंगल फोर के स्थान पर क्या लिखेंगे, ओ पी क्यू, और यही हमें प्रूव करना था। भाई वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, और जो चैनल पर पहली बार आए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.